Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम इस साड़ी से एक खूबसूरत सा ड्रेस बनाएँगे। तो ये नीचे में दूसरा कलर है और ऊपर साड़ी स्किन कलर की है। तो ये पहले ये बॉर्डर काट के हम लोग निकालेंगे, जहाँ से हम लोग की कढ़ाई है पूरा नीचे में, वो उस वाले बॉर्डर को पूरा कट करके मैंने निकाल दिया। ये कमर के तरफ़ का है, इसमें कढ़ाई कोई कढ़ाई नहीं है। तो यहाँ से मैं मेज़रमेंट ले रही हूँ, ट्वेंटी एट इंच इसकी लंबाई है और कमर हमारा सेवेंटीन है, तो उसका फोर्थ पार्ट लेंगे हम। फिर उसके बाद नीचे से ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट करके हम निशान लगा लेंगे। तो उसके बाद मैंने लाइन ड्रॉ कर ली है, वहाँ से मैं कट कर लूँगी। और कम, कमर का मेज़रमेंट मतलब फोर फोल्ड में कपड़ा है, इसको तिरछा मोड़ा है मैंने, अम्ब्रेला स्टाइल में बनेगा ये। फिर उसके बाद मैंने यहाँ से पूरी साइड से अपनी कट कर ली है। और ये जो कमर के ऊपर पट्टी आती है ना, इस पर कोई कढ़ाई नहीं है, उस तरफ़ से फोल्डेड है। और जो पट्टी वाली साइड है वो निकाल दी है मैंने कट करके। ये देखिए, ये पट्टी वाली है जो हमारी, ये नीचे हम फ्रिल बनाएँगे इसका। अब हम इसके ऊपर का बॉडी का मेज़रमेंट ले रहे हैं। तो आर्म होल लिया है मैंने सेवन इंच का और इसका शोल्डर भी सेवन इंच का है और इसका चेस्ट है फोर्टी साइज़ का है। तो मैंने इसमें फोर्थ पार्ट लिया है फोर्टी का, इसमें टेन में टू प्लस करके लिया है, ट्वेल्व इंच लिया है। और इसकी कमर है सिक्सटीन इंच की, मतलब थर्टी टू साइज़ की, सॉरी थर्टी टू साइज़ की। तो सिक्सटीन मैंने उसका फोर्थ पार्ट ले लिया है सिक्सटीन का, अरे थर्टी एट टू का, सॉरी। और नेक है, इसकी नेक की विड्थ है फोर इंच की और नेक की डीपनेस भी फोर इंच की ही है। अब उसके बाद मैं आर्म होल का निशान ले, ले लूँगी। मैंने आगे पीछे आ, मतलब ब्रोट नेक में ही बनाया है इसको। ये ब्रोट नेक है, आगे पीछे का सेम गला का गहराई और विड्थ एक ही है हमारी फोर फोर इंच की। तो इसमें मैंने कोई और मेज़रमेंट नहीं लिया है नेक की। और उसके बाद हम अपना कमर से इसको बॉडी को कट कर लेंगे, अपना ऊपर का बॉडी का पार्ट। फिर उसके बाद शोल्डर से भी कट कर कर करके अलग कर लेंगे। तो हमारा ये ऊपर का तैयार है। अब हम आंचल से बनाएँगे इसको, इस इस पार्ट को हम आंचल से बनाएँगे। तो आंचल में जो हमारी कढ़ाई है उसमें जिस तरफ ओपन साइड है, फोर फोल्ड में करते हुए जिस तरफ ओपन साइड है वो हमारा फ्रंट में आएगा। बैक में तो ज्वाइंट रहेगा, लेकिन आगे जो ओपन साइड है उस तरफ मैंने कपड़े को रखा है। उसके बाद में ये जो वन साइड है ये किनारे में आएगा, साइड में आएगा। और ये देखिए ओपन साइड हमारा ये आ रहा है फ्रंट में। तो इसको मैं ऐसे ही कट करके अलग कर लूँगी दोनों पार्ट। तो हमारा फोर्थ पार्ट तैयार हो जाएगा कट करके, three part, sorry three part. फिर उसके बाद हम अपने स्लीव की निशान लगाएँगे। तो स्लीव की लंबाई हमारी टेन इंच की है, इसमें बेल लगेगी और साढ़े तीन इंच पे मैंने इसको डाउन किया है, साढ़े तीन इंच पे। और इसकी अब मोहरी है सेवन सिक्स इंच की, तो इसमें मैंने सेवन करके लिया है, मेज़रमेंट लिया है। नाइन इंच इसकी विड्थ है, क्योंकि थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट मतलब नाइन होता है तो उसके हिसाब से मैंने लिया है। फोर्टी का है, लेकिन थोड़ा सा हमारा मार्जिन में जाएगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा बढ़ा के लिया है। तो हमारा नाइन इंच में विड्थ है इसकी और साढ़े तीन इंच पे डाउन किया है। ऐसे ही मैं अपनी स्लीव की कटिंग कर लूँगी। तो दोनों स्लीव हमारे कट गए हैं। अब हमारा जो ओपन साइड है ना, ये पेस्टिंग पेपर का यूज़ करेंगे हम डिज़ाइन बनाने के लिए, इसको ज्वाइन करने के लिए। तो उसकी मैं एक डेढ़ इंच की मैंने पट्टी की है। अब पेस्टिंग पेपर पे मैं अपने नेक का पूरा शेप ले लूँगी और जो हमारे सीधे में ज्वाइंट होगी उसकी भी मैंने एक डेढ़ इंच की पट्टी स्ट्राइप जैसी कट कर ली है। अब नेक में मैंने नेक के लिए पेस्टिंग पेपर जो लिया है ना, उसमें अच्छे से ड्रॉ करके निशान बना लूँगी। तो जो हमारा नेक का मेज़रमेंट आया है पूरा उसी के हिसाब से है। इसकी विड्थ में दो दो इंच बढ़ाते हुए मैंने इसमें विड्थ ली है इसकी। तो वैसे ही मैं पेस्टिंग पेपर पूरा ड्रॉ करके और फिर कट कर लूँगी। तो हमारे पेस्टिंग पेपर इसके मतलब नेक के ऊपर ही इसकी डिज़ाइन आएगी, ये मतलब दूसरे कलर से रहेगी। इसमें मतलब ग्रीन ग्रीन है तो हम इसमें स्किन कलर का जो फैब्रिक का कलर स्किन कलर है उसका हम नेक का डिज़ाइन बनाएँगे। इसलिए पेस्टिंग पेपर का मैंने यूज़ किया है उसको शो करने के लिए, नहीं तो अदरवाइज़ आप वैसे भी बना सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन इस डिज़ाइन को मैंने ये अब यहाँ पे देखिए साइड साइड में मैं यहाँ पे पाइपिंग लगाऊँगी दोनों तरफ, दोनों तरफ पाइपिंग लगा के फिर उसके बाद इस पट्टी पे एक मेन फैब्रिक लगा के मैं अटैच कर लूँगी नेक पे। और ये जो पेस्टिंग पेपर है, अब इसमें स्ट्राइप जैसी मैंने करके डोरी जैसी बना ली है, इसको आयरन से आयरन कर लिया है। उसके बाद उसके बाद छोटे छोटे कट्स करके अब देखिए हम अपनी स्ट्राइप जैसी जो पेस्टिंग पेपर कट किए थे ना, उसमें मेन फैब्रिक लगा के मैंने अटैच कर लिया है। अब इसके बाद हम अपने स्ट्राइप जैसे पट्टी जो छोटे छोटे कट्स किए हैं ना, उसको रख के मैं स्टिच कर लूँगी। तो इसको स्टिच करने के लिए ये हमारा बीच में यहीं से दोनों जो बीच का जो पार्ट है, जो दोनों अलग अलग है, इसी में एक तरफ से एक तरफ से करके अटैच्ड होगा। तो ये बीच में ये थोड़ा सा डिज़ाइन के जैसा मैं शो करूँगी और ऐसे ही हमारी डिज़ाइन बनेगी। तो इसके लिए मैंने इसी का यूज़ किया है, ऐसे ही कलर का, कि दोनों कलर मिलके और देखने में भी डिज़ाइन जैसा लगेगा और दोनों पार्ट अटैच्ड भी हो जाएँगे। तो हमारा ये साड़ी का यूज़ भी हो जाएगा अच्छे से और अच्छे से ये डिज़ाइन भी बनके तैयार हो जाएगी। तो ऐसे ही मैं इसको स्टिच कर लूँगी। अब दूसरी तरह से हम इसको पलट के स्टिच करेंगे, इसी को पलट के अपने तरफ टर्न करके घुमाते हुए उसको स्टिच करेंगे। तो बीच में हमारा थोड़ा सा कॉर्नर कॉर्नर में मुड़ा मुड़ा जैसा डिज़ाइन आएगा, फोल्डेड फोल्डेड। तो ऐसे ही मैं पूरे पट्टी को ऐसे ही मैं फोल्डेड करते हुए अपने तरफ टर्न करते हुए मैं पूरा स्टिच कर लूँगी। तो इसका ध्यान रखिए आप कि अपनी तरफ इसको टर्न करना है एक ही साइड में, एक ही वे में, अलग वे में नहीं। देखिए हमारा बनके तैयार हो गया ना। अब यहाँ से अब हम जो मेन फैब्रिक है वहाँ पे हम अपना साइड में जो दोनों तरफ ओपन है उसमें हम पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग लगा के मैंने स्टिच कर लिया है, दोनों पार्ट में ऐसे ही लगा लूँगी, जो फ्रंट में दोनों अलग अलग पार्ट हैं उसमें भी। अब हम इसमें स्टिच करेंगे इसमें लगा के। तो पहले मैं इसमें पिन अप नहीं कर रही हूँ, मैं इसमें कच्चा स्टिच कर लिया है मैंने, कच्चा कर लिया है। कच्चा करके दोनों को देखिए ऐसे बैठा लिया है मैंने, फिर उसके बाद कच्चा कर लिया। अब मैं इसमें स्टिच कर लूँगी मशीन से। देखिए मशीन से मैंने कर लिया है ना पूरा स्टिच, देखिए अच्छे से आपको दिख रहा होगा। और फिर उसके बाद जो मैंने पेस्टिंग पेपर का कट किया था उसमें मैंने मेन फैब्रिक लगा के बड़े बड़े टाके दे के स्टिच कर लिया। अब इसमें मैं पिन अप कर लूँगी, सारा पिन से अटैच कर लूँगी। तो पिन से अटैच करने के बाद हम अपना उसके ऊपर रखते हुए ज्वाइंट कर लेंगे, नीचे में पाइपिंग देते हुए। इसके बाद हम अपना ज्वाइंट कर लेंगे नेक के ऊपर। ये हमारा नेक के ऊपर आएगा, मतलब ये सीधा साइड का है, तो इसके ऊपर ही रख के मैंने अटैच किया है। ये ग्रीन जो था उसको कवर करके मैंने नेक को एक नया लुक देने के लिए ऐसा किया है, ऐसा डिज़ाइन बनाया है। अब इसके बाद सिल्वर कलर की मैंने पट्टी लगाई है। तो ये सिल्वर कलर की एक पट्टी एक लेयर दी है मैंने इसमें मैचिंग करने के लिए। इसमें स्टिचिंग है, कढ़ाई है ना, सॉरी गाइस, कढ़ाई की हुई है, तो उसी के मैचिंग के हिसाब से मैंने इस कलर की इसमें पट्टी दी है। उसके बाद मैं फिर इसके बाद मैं एक और ग्रीन कलर की भी पट्टी इसी तरह लगाऊँगी, जैसे मैं सिल्वर कलर की लगा रही हूँ ना, वैसे ही मैं ग्रीन कलर की भी एक पट्टी बनाऊँगी, लगाऊँगी इसमें। तो हमारा ये जैसे कि लाइनिंग जैसा पार्ट तैयार हो जाएगा। उसके बाद हम अपना जो पाइपिंग देंगे नेक में, फाइनल पाइपिंग दोनों नेक अटैच करने के बाद, तो फिर उसके बाद उसमें भी मैंने ग्रीन कलर की ही पाइपिंग का यूज़ किया है। तो अब इसको ऐसे ही जो फोल्ड करते हुए, जैसे एक बार मैंने स्टिच किया है, फिर उसके बाद फोल्ड करते हुए मैं इसमें पट्टी अटैच कर दूंगी। तो यही हमारा डिज़ाइन है गाइज, इसी से सामने का इसका लुक पूरा चेंज हो जाएगा। इसके बाद मैं इसमें ग्रीन कलर की पट्टी अटैच करूंगी, जैसे मैं सिल्वर कलर की की। फिर उसके बाद मैं शोल्डर ज्वाइन करके इसमें पाइपिंग लगा दूंगी। तो, तो पाइपिंग लगाना मैंने गाइज नहीं दिखाया, क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियोस में दिखाए हैं पाइपिंग लगाना कि पाइपिंग कैसे लगाते हैं। देखिए मैंने पूरा नेक बन के हमारा तैयार हो गया है। तो आप देख सकते हैं मेरे पिछले वीडियो में भी बहुत सारे मैंने ड्रेसेस में, ब्लाउजेज में दिखाए हैं पाइपिंग लगाना। अब उसके बाद हम अपनी प्लीट्स लगाएंगे। तो प्लीट्स लगाने के लिए मैंने फोर इंच पे फाइव इंच की लंबाई उसकी और फोर इंच की विड्थ बनाते हुए सेंटर से मैंने फाइव इंच पे एक एक प्लीट्स फोर फोर इंच के डिस्टेंस पे दी है। तो आगे पीछे हमारा दोनों तरफ हम एक वन वन इंच की प्लीट्स दे देंगे कमर से, तो हमारा ये बॉडी का ऊपर का शेप बहुत अच्छा आएगा गाइस। प्लीट्स ज़रूर दें। ये हमारा फ्रंट का है, मैंने पीछे बैक में दे दिया है। अब ये फ्रंट में प्लीट्स लगाएंगे तो प्लीट्स की मेजरमेंट फ्रंट में भी वही है कि एक एक इंच की प्लीट्स हमको लगानी है फोर फोर इंच के डिस्टेंस में, और फाइव इंच की इसकी लंबाई है। तो वैसे ही मैं प्लीट्स लगा लूँगी। तो प्लीट्स लगाने के बाद गाइस हम अपना स्लीव की मतलब कटिंग करेंगे, जो सॉरी मतलब आर्म होल की कटिंग करेंगे। जो हमारा आर्म होल आता है वहाँ की गहराई देंगे पौने पौने एक इंच वाली। तो उसको CUTTING करने के बाद फ्रंट में आगे के पार्ट में मैं कटिंग करूँगी। उसके बाद हम अपने स्लीव में भी कटिंग कर लेंगे, आगे के पार्ट में जो ज्वाइंट होंगे उसमें भी मैं कटिंग कर लूँगी। तो उसके बाद मैं फिर उसके बाद अब स्लीव को ज्वाइन करूँगी। तो स्लीव को मैंने सेंटर से बहुत सारे वीडियोस में आपको दिखाए हैं कि मैं सेंटर से ज्वाइन करती हूँ स्लीव को। तो आप भी सेंटर में एक निशान बना लीजिए अपने स्लीव में, फिर उसके बाद ज्वाइन कीजिए। बहुत अच्छे से स्लीव ज्वाइन हो जाती है गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और सिंपल सी ऊपर से तो सिंपल सी ही हमारी स्लीव है, ऐसे ही ज्वाइंट होगी। और नीचे में इसमें लेंथ बढ़ा, मतलब लेंथ भी बढ़ जाएगी इसकी और डिज़ाइन भी आ जाएगा। तो मैंने बेल लगाई है टू लेयर की। तो उसके बाद मैं ये उसके लिए मैं फिनिशिंग के साथ पहले स्टिचिंग कर लूँगी अच्छे से अपने स्लीव को। तो जैसे मैंने इस तरफ की स्लीव ज्वाइन की है वैसे ही दूसरी तरफ की स्लीव ज्वाइन कर लूँगी। तो दोनों तरफ स्लीव ज्वाइन करने के बाद फिर मैं फिटिंग की सिलाई दूँगी, क्योंकि बेल अभी नहीं लगानी है हमको। पूरी फिटिंग देने के बाद बॉडी में पूरी फिटिंग देने के बाद ही हमारा आगे वाला प्रोसीजर चालू होगा। तो हम अभी पहले अटैच करेंगे अपने स्लीव को, फिर फिटिंग की सिलाई देंगे, उसके बाद ही हम अपनी बेल को लगाएंगे। तो बेल बनाना मैंने अभी नहीं दिखाया फ्रेंड्स, बाद में मैं दिखाऊंगी। अभी देखिए हम अपनी फिटिंग की सिलाई दे रहे हैं। तो फिटिंग का मैंने निशान लगा लिया है जहाँ से हमको चाहिए, जितना फिटिंग चाहिए मैंने मेजरमेंट बताई थी, उसी के अकॉर्डिंग मैं पूरा लाइन ड्रॉ कर लूँगी। फिर उसके बाद मैं स्टिचिंग कर लूँगी। स्टिचिंग करने के बाद अब हम अपना घेर अम्ब्रेला वाला जो कट किया था ना, वहाँ से मैं अब घेर को ज्वाइन करूँगी नीचे से कमर से। तो कमर से घेर को ऐसे ईजिली स्मूथली आप ज्वाइन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। बस कपड़े को आपके बस बॉडी में और कपड़े को एक साथ ही एक ही प्रोसीजर में रखो, किसी में टान मत करो, नहीं तो मतलब अनबैलेंसिंग हो जाता है ना, मतलब अच्छा सा उसमें फिनिशिंग नहीं आता। इसीलिए दोनों को एक ही जैसा आप एक ही वे में रखो, किसी को टानो मत, दोनों पार्ट तो हमारे बहुत अच्छे से स्टिचिंग हो जाते हैं। अब हमारे नीचे वाले जो पार्ट है ना, नीचे में हम अपनी फ्रिलिंग बनाएंगे। जो मैंने कढ़ाई के लिए जो कपड़ा निकाला था, जितना हमको बॉर्डर पट्टी चाहिए, जो कलरफुल था, ग्रीन कलर जितना आया था, उसको मैंने कट करके निकाला था। अब उसी की मैं नीचे में जो नीचे का घेर है उसमें मैं ट्वेंटी एट इंच की थी, उसी में मैं इसको अटैच करूँगी तो हमारी लंबाई भी बढ़ जाएगी और हमारा डिज़ाइन भी बन जाएगा और ड्रेस की डिज़ाइन का लुक भी चेंज हो जाएगा। तो मैं ऐसे ही पूरी में जितना लेयर है हमारा पूरा ऐसे ही चारों तरफ से हम पूरा स्टिचिंग कर लेंगे। ये पूरा कढ़ाई जितना है वो पूरा घेर में आ जाएगा। जो छोटे-छोटे मतलब थोड़े-थोड़े टुकड़े हैं उनको ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि पूरा प्रोसेस में ये कपड़ा है नहीं, तो थोड़ा टुकड़ा टुकड़े में हो गए हैं, तो उनको सब एक, एक जैसा सिल के फिर बराबर उसको प्रॉपर कर लेंगे। फिर उसके बाद सारा स्टिच करके एक जैसा करके फिर घेर में अटैच कर लेंगे, तो सारा हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या करेंगे हम कि जो साइड वाला है, जो ओपन साइड है, जो खुला है हमारा कमर से, अब उसको साइड वाले स्टिचिंग कर लेंगे घेर में। तो घेर वाली स्टिचिंग करने के बाद दोनों तरफ का हम, दोनों तरफ का साइड हम स्टिचिंग कर लेंगे। दोनों तरफ की साइड हम स्टिचिंग करने के बाद हमारा घेर तो पूरा तरह से बन के तैयार हो जाएगा। उसके बाद हम अपना अस्तर भी अटैच कर लेंगे गाइस। बस ऐसे ही हमको अस्तर भी अटैच करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मैंने घेर को अटैच किया है वैसे ही मैं अस्तर को, मैं एक साथ नहीं अटैच करती, घेर अटैच करने के बाद ही अस्तर अटैच करती हूँ, क्योंकि कुछ बड़ा छोटा अगर हो तो उसमें हम मैनेज कर लेते हैं, इसीलिए हम अलग-अलग ही मैं अटैच करती हूँ। अब देखिए मैंने कमर पे भी और स्लीव में भी ग्रीन कलर की पट्टी लगा दी है, क्योंकि ग्रीन ग्रीन हमको प्रोसेसर में दिखाना है। अब हम अपने स्लीव की कटिंग करेंगे। तो स्लीव की कटिंग करने के लिए मैंने स्लीव को रख लिया है और कपड़े को फोर फोल्ड में कर लिया है और इसका मेज़रमेंट मैंने साढ़े चार चार इंच के बाद स्लीव की गोलाई माप के साढ़े साढ़े चार इंच के बाद मैंने कट की है। तो इसी तरह मैं दूसरी लेयर भी तैयार करूँगी। फिर मैंने कपड़े को दोबारा फोर फोल्ड किया है और अपने फ़र्स्ट लेयर को रखते हुए उसमें से थोड़ा सा बढ़ाते हुए जितना हमको छोटा बड़ा चाहिए, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो, आप ज़्यादा भी कर सकते हो, कम भी कर सकते हो। बस आपको यही देखना है कि बस थोड़ा सा हमारा बड़ा होना चाहिए, जितना हमारा मेज़रमेंट से बस पहले वाले स्लीव से थोड़ी बड़ी होनी चाहिए। उसके बाद हमारा दोनों लेयर, देखिए दोनों को अलग अलग कर लेंगे हम तो दोनों तरफ़ की स्लीव की हमारी फ्रीलिंग बन के तैयार हो जाएगी, बेल बेल बन के तैयार हो जाएगी। तो हम अपने स्लीव में भी ऐसे टेस्ट कर लेंगे। हमने स्लीव में और कमर में भी ग्रीन कलर की पट्टी दी है ताकि पूरा ड्रेस एक जैसा लगे, सब में मैचिंग मैचिंग होगा। इस इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपको मैचिंग करनी है तो कुछ ऐसा करना होगा ताकि आपकी पूरी, देखिए अब कितना सुंदर से हमारा ऐसे ही अटैच हो जाएगा। तो हमने स्लीव में भी ग्रीन कलर की पट्टी लगाई और कमर पे भी लगा ली है। तो हमारा ये सब तैयार हो गया है। मैंने अस्तर भी अटैच कर लिया है। अब हम अपनी बेल को अटैच करेंगे। तो बेल को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए और स्लीव में स्लीव में फिटिंग की सिलाई लग चुकी है तो हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस चारों तरफ़ से राउंड में हमको शेप देते हुए, जैसे हमारे राउंड में पूरी शेप है वैसे ही पकड़ के अटैच करना है हमारा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी गाइस। बस आपको लेयर देखना है कि आपका प्रॉपर एक के ऊपर एक हो, कुछ छूटना नहीं चाहिए। बाकी और अदरवाइज़ कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। फिर उसके बाद आप किनारा स्टिच कर लो। जो हमारा बेल में का दोनों बेल के किनारे हैं ना, जो हमारा खुला हुआ रहेगा, एक एक साइड तो इसमें स्लीव में अटैच हो जा रही है, जो दूसरा साइड हमारा खुला रहेगा उसको फोल्ड करके दूसरी लेयर भी एकदम अच्छे से दोनों लेयर स्टिच कर लेंगे। तो जैसे हम इस तरफ़ की लेयर स्टिच कर लिए हैं, वैसे ही हम दूसरी स्लीव भी तैयार कर लेंगे गाइस। तो हमारी दोनों तरफ़ की बेल बन के तैयार हो जाएगी। तो ऐसे ही बस थोड़ा सा सावधानी के साथ आप करिए। राउंड में रहता है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। अगर आप इजीली करोगे, स्मूथली चलाओगे, धीरे धीरे चलाओगे तो ईजिली हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप जल्दीबाजी ना करें, आराम से सिलिए। तो हमारी देखिए दोनों तरफ़ की नीचे में हमारी स्टिचिंग हो गई है। अब उसके बाद साइड की हम सिलाई फिट लगा देंगे बेल में। तो फिर जो एक्स्ट्रा है हमारा कपड़ा कट करके निकाल, देखिए हमारी कितनी सुंदर सी बेल बन के तैयार हो गई ना गाइस। बहुत सुंदर सी फ्रेंड्स हमारी बेल बन के तैयार हुई, हमारा ड्रेस भी बन के तैयार हो गया है गाइस। अब देखिए कि हमारा फाइनल लुक कितना सुंदर सा हमारा ड्रेस बन के तैयार है फ्रेंड्स। तो मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Okay, bye bye, thank you, thank you for watching my videos.